हेलो बच्चों, मेरा नाम संदीप यादव है, मैं IIT BHU से बीटेक कंप्लीट किया हूं और Momentum Chhatra Sangh Chowk पर मैं as a mathematics HOD work कर रहा हूं। और आज मैं आपसे मैथमेटिक्स की प्रिपरेशन को लेकर कुछ अपने आइडियाज़ या अपने एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता हूं कि Maths की प्रिपरेशन आप करें क्या, कैसे, और Maths को लेकर आपके थॉट क्या होने चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले बच्चों इसमें आपको ये पता रहना चाहिए कि बोर्ड के एग्जामिनेशन एंड IITJEE में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। बोर्ड में इस बात को टेस्ट किया जाता है कि आपने उनके सिलेबस को, के, को कितना टच किया हुआ है, है ना, फंडामेंटल लेवल पे कितना टच किया हुआ, कितनी बातें आपके साथ हैं। बोर्ड में जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, अगर किसी टॉपिक में आपने दो चार तरह के सवालों को कर लिया, याद कर लिया, नहीं भी समझ में याद कर लिया, तो आप बोर्ड के क्वेश्चंस कर ले जाते हैं। कहने का मतलब आसान होता है। बट IITJEE क्या करता है बच्चों कि वो इस बात को टेस्ट करता है ना कि आप कितना बेहतर एप्लीकेशन करते हैं या आप कितना बेहतरीन एनालिसिस करते हैं चीज़ों का। मतलब आपके पास कुछ रिसोर्सेज हैं, उनको आपने अप्लाई किया और वहां से आउटपुट निकाला, ये आपके अंदर कितना बेहतर है, इस बात को वो टेस्ट करते हैं अपने सवालों के माध्यम से। ठीक है ना। तो IITJEE की मैथमेटिक्स अगर करनी है तो अगर आप चाहें कि सारी मैथमेटिक्स के किताबें पढ़ लें, सारी इंफॉर्मेशन साथ रख लें और फिर उनके क्वेश्चन करेंगे, ऐसा नहीं होता, है ना। बहुत ही कंसाइज होकर मिनिमम टूल्स साथ में रखना होता है और एप्लीकेशन पार्ट बेहतर करना होता है आपको। कहने का मतलब क्या हुआ, जैसे देखिए मैं एग्जांपल देता हूं एक छोटे से पार्ट का, लाइक कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का। अब कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में जैसे मान लीजिए कॉनिक सेक्शन की बात करें, कॉनिक सेक्शन अगर आप पढ़ने लग जाएं, किताबें देखेंगे तो उस किताब का साइज देखकर आप परेशान हो जाएंगे। इतनी सारी इंफॉर्मेशन है कि आप पढ़ते पढ़ते परेशान हो जाएंगे, इंफॉर्मेशन खत्म नहीं होंगी। बट अगर IITJEE को आप फोकस करके पढ़ रहे हैं तो कॉनिक सेक्शन में अगर आपने दो तीन टूल्स को ठीक से डील करना सीख लिया, एक एक रिजल्ट्स को बढ़िया से अप्लाई करना सीख लिया, है ना, तो आप सारे क्वेश्चंस जेई के बहुत आसानी से कर पाएंगे। मैं अगर बात करूं, जैसे पैराबोला की बात करूं, किताबों में अगर आप उनके टेंजेंट नॉर्मल के फार्मूले देखेंगे तो आपको मिलेंगे फोर, यानी कि अराउंड मुझे लगता है बारह से पंद्रह फार्मूले मिलेंगे, जबकि सिर्फ एक सिंगल एक फार्मूले से पूरा का पूरा पैराबोला सॉल्व हो जाएगा। एक सिंगल फार्मूले से पूरा एलिप्स सॉल्व होता है, पूरा हाइपरबोला सॉल्व होता है। तो मतलब यही आपको अपने अंदर डेवलप करना है कि आप कुछ टूल्स पकड़ें, उन्हें प्रीवियस ईयर के सवालों में अप्लाई कर करके कर करके आप इस बात के लिए कॉन्फिडेंट हों कि IITJEE में इंफॉर्मेशन नहीं भरे होते, है ना, बहुत फंडामेंटल बातें होती हैं जो कि मिनिमम टूल्स अगर अपने पास है और हम बहुत कॉन्फिडेंट है एप्लीकेशन को लेकर कर ले जाएंगे। कैलकुलस की बात करें, इतना बड़ा सेक्शन है, फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी फाइव परसेंट अगले कवर करता है।
है ना। बट अगर कैलकुलस की बात करें, हम लोग केवल फंक्शन और लिमिट ठीक से पढ़ लें तो आपको Maths पढ़ने का जो एक व्यू होता है, एक थॉट होता है ना, वो डेवलप हो जाएगा, है ना। तो ये दो टॉपिक अगर बेह-, बेहतर तरीके से आपने पढ़ लिया या आपको पढ़ा दिया गया तो समझिए कि फिर आपको पूरी कैलकुलस आ गई, है ना। तो कैलकुलस इस बात को एटलीस्ट डिसाइड कर देता है कि आपको पूरी Maths पढ़नी कैसे है। सिमिलर अलजेब्रा में हिसाब किताब है, है ना। तो आपको इस बात को ध्यान रखना है कि फंडामेंटल टूल्स पे बहुत ध्यान देना है, उन्हें प्रीवियस ईयर में बार-बार अप्लाई करना है जब तक कि सवाल करना दें, है ना। ऐसा नहीं करना कि पाँच मिनट दो मिनट, दो मिनट सवाल ट्राई किया, नहीं आया, टीचर से पूछ लिया, ऐसा कभी नहीं करना है, ठीक है ना। एंड ओवरऑल आपको फाइनली कैसे प्रोसीड करना है फॉर योर प्रिपरेशन। पहली बात, जब भी आप क्लास करें आप पूरे फोकस के साथ, ध्यान दीजिएगा इस बात को, एकदम फोकस के साथ क्लास करना है। क्लास की हर बात आपको सुनना है ध्यान से। उसके बाद एक बेहतरीन नोट्स बनाना है कि जो बातें सुने, जो आपके टूल्स आपके साथ रहने वाले हैं वो आपको पता हो कि आपके पास है, जब भी रिवाइज करें आप वहां से रिवाइज करें, ठीक है ना। एंड ध्यान से क्लास किया, अच्छा नोट्स बनाया, बार-बार रिवीजन किया एंड प्रीवियस ईयर के सवालों में अप्लाई किया। ये प्रोसेस आपको लगातार फॉलो करना है। इससे कर पाएंगे तो होगा, अदरवाइज फिर कैसे भी नहीं होगा। और इतना करने के बाद आपको समय मिलता है तो अकॉर्डिंग टू कि आप कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, अकॉर्डिंग टू कि आप प्रीवियस ईयर के सवालों को अच्छे से कर पा रहे हैं, तो आप अपनी बुकलेट का जो एडवांस लेवल का क्वेश्चन है उस पर समय दीजिए। अगर कुछ बच्चे को परेशानी हो रही है प्रीवियस ईयर वगैरह करने में थोड़ी बहुत, तो आप अपने बुकलेट का इनिशियल लेवल का क्वेश्चन ट्राई करिए, ठीक है ना। तो इस बात को ध्यान रखना है कि आपको अनंत सवाल नहीं करने, है ना, लिमिटेड सवाल करने हैं, अपने मिले हुए टूल्स को बार-बार प्रैक्टिस करना है, इतना प्रैक्टिस करना है कि आप उसमें एक्सपर्ट हो जाएं, है ना। और एक्सपर्ट होने का तरीका आपको पता है, आपने बचपन में साइकिल चलाना सीखा होगा और आपको अच्छी तरह से पता होगा कि डे वन में आपने हैंडल नहीं छोड़ा था, और डे वन में हैंडल छोड़कर चलाना आपको कोई पर्सन सिखा भी नहीं सकता, है ना। पहले आप सीखते हैं, फिर बार-बार करते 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 आप एक्सपर्ट होते हैं, और सीखने का वो प्रोसेस हर जगह अप्लाई होता है, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। तो मुझे लगता है मेरी बातें आप तक पहुंची होंगी और आपको एक आइडिया मिला होगा कि हमें Maths को कैसे लेकर चलना है। और उसके बाद भी किसी तरह का डाउट आपको है तो Momentum Chhatra Sangh Chowk पर हम लोग ऑल टाइम अवेलेबल हैं। आप आकर यहाँ पे सारी बातें डिस्कस कर सकते हैं कि Maths को कैसे पढ़ें, क्या समस्याएं हैं, क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, सब कुछ हम लोग आपको हेल्प करेंगे, ठीक है। Thank you very much.